दोस्तों, Motilal Oswal financial services limited के Buyback की टाइमलाइंस, इस Buyback के इंडिकेटिव इंटाइटलमेंट रेशियो और कई अदर डिटेल्स को भी रिलीज़ कर दिया गया है। हम लोग इस वीडियो में इन डिटेल्स के बारे में जानेंगे। मैंने इस Buyback पर पहले भी एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, आप ऊपर आई बटन को क्लिक कर इसे ज़रूर देखें ताकि आपको इस Buyback की पूरी जानकारी मिल सके। इस Buyback में कंपनी चौदह लाख चौवन हज़ार पाँच सौ पैंतालीस fully paid up equity shares की Buyback करने वाली है और इस Buyback का प्राइस ग्यारह सौ रुपये प्रति इक्विटी शेयर रखा गया है। अगर हम लोग इस शेयर के करंट मार्केट प्राइस जो सात सौ बहत्तर रुपये पचहत्तर पैसे के आसपास है, इससे इसे कंपेयर करें तो ये Buyback 42.3% के प्रीमियम पर है। कंपनी ने जब इस Buyback की अनाउंसमेंट की थी तो ये Buyback उनतीस परसेंट के प्रीमियम पर था, लेकिन इस शेयर में गिरावट हुई और उस गिरावट की वजह से इस Buyback का प्रीमियम बढ़कर 42% के आसपास हो गया है। इस Buyback का साइज़ 160 करोड़ रुपए का है। अब चलिए हम लोग इस Buyback के टाइमलाइन के बारे में जानते हैं। इस Buyback की रिकॉर्ड डेट 27 मई 2022 थी। ये Buyback 24 जून 2022 को ओपन होगा और ये 7 जुलाई 2022 को क्लोज हो जाएगा। तो आप इस Buyback में अपने शेयर को 7 जुलाई 2022 तक टेंडर कर पाएंगे। ये इसकी लास्ट डेट है। Last date of settlement of bids 18 जुलाई 2022 है। इसका मतलब आपके जितने भी शेयर Buyback किए जाएंगे उसके अमाउंट को 18 जुलाई 2022 तक आपको दे दिया जाएगा और जितने भी शेयर Buyback किए जाएंगे उसे 25 जुलाई 2022 तक एक्सटिंग्विश कर दिया जाएगा। Buyback में दो कैटेगरी होती हैं, पहली रिजर्व कैटेगरी और दूसरी जनरल कैटेगरी। रिजर्व कैटेगरी में स्मॉल शेयर होल्डर्स आते हैं और स्मॉल शेयर होल्डर के अलावा जितने भी शेयर होल्डर हैं वो जनरल कैटेगरी में आते हैं। स्मॉल शेयर होल्डर्स ऐसे शेयर होल्डर्स होते हैं जिनकी शेयर्स की मार्केट वैल्यू रिकॉर्ड डेट पर 2 लाख या उससे कम की होती है। 2 लाख में नंबर ऑफ इक्विटी शेयर निकालने के लिए हम लोग ऐसे स्टॉक एक्सचेंज के रिकॉर्ड डेट की क्लोजिंग के प्राइस को लेते हैं जिसमें इस शेयर की ट्रेडेड वॉल्यूम सबसे ज़्यादा होती है। तो एनएससी में रिकॉर्ड डेट पर इस शेयर की ट्रेडेड वॉल्यूम सबसे ज़्यादा थी और एनएससी का रिकॉर्ड डेट पर इस शेयर का क्लोजिंग का प्राइस सात सौ अस्सी रुपये पाँच पैसे था।
तो अगर हम लोग सात सौ अस्सी रुपये पाँच पैसे को कंसीडर करते हैं तो ऐसे शेयर होल्डर जिनके पास रिकॉर्ड डेट पर इस कंपनी के दो सौ छप्पन या उससे कम इक्विटी शेयर थे, वो स्मॉल शेयर होल्डर्स कहलाएंगे और वो रिजर्व कैटेगरी में आएंगे। और ऐसे इक्विटी शेयर होल्डर जिनके पास इस कंपनी के दो सौ छप्पन से ज़्यादा इक्विटी शेयर थे, वो जनरल कैटेगरी में आएंगे। इसी डेफिनेशन के बेसिस पर देखें तो रिकॉर्ड डेट पर संतानवे हज़ार सात सौ नब्बे स्मॉल शेयर होल्डर्स थे और उनके पास इस कंपनी के तेईस लाख सड़सठ हज़ार चार सौ तिरासी इक्विटी शेयर्स थे, जो total paid up share capital का 1.59% है और total number of equity shares जिसकी Buyback करनी है उसका ये 162.76% होता है। स्मॉल शेयर होल्डर्स जो रिजर्व कैटेगरी में आते हैं उनके लिए total number of equity shares जिसकी Buyback करनी है उसका 15% रिजर्व होता है। तो यहाँ चौदह लाख चौवन हज़ार पाँच सौ पैंतालीस इक्विटी शेयर्स की Buyback करनी है तो उसका 15% यानी कि दो लाख अट्ठारह हज़ार एक सौ बिरासी equity share small share holders के लिए रिजर्व रखे जाएंगे। और जो बाकी बचे हुए बारह लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ तिरसठ इक्विटी शेयर हैं वो जनरल कैटेगरी के लिए होंगे। अगर हम लोग टोटल आउटस्टैंडिंग इक्विटी शेयर को कंसीडर कर लेते हैं इस Buyback के लिए, तो रिजर्व कैटेगरी के लिए जो इंडिकेटिव इंटाइटलमेंट रेशियो बनकर आ रहा है वो है सेवन is to seventy six या आप इसे वन is to eleven कह लें। इसका मतलब अगर रिजर्व कैटेगरी में शेयर होल्डर्स अपने ग्यारह शेयर्स को टेंडर करते हैं तो इन ग्यारह शेयर्स में एक शेयर की Buyback कर ली जाएगी। अगर हम लोग इसे परसेंटेज में देखें तो ये 9.2% है। और जनरल कैटेगरी के लिए जो इंडिकेटिव इंटाइटलमेंट रेशियो बनकर आ रहा है वो है three is to three fifty six या one is to one hundred nineteen. तो जनरल कैटेगरी के शेयर होल्डर्स अगर अपने 119 शेयर्स को टेंडर करते हैं तो इनमें से एक शेयर की Buyback की जाएगी और यहाँ जो परसेंटेज बनकर आ रहा है वो है 0.84%। ये जो मैंने अभी आपको इंटाइटलमेंट रेशियो बताया है Buyback की, वो एक इंडिकेटिव इंटाइटलमेंट रेशियो है। आपके कितने शेयर Buyback किए जाएंगे ये टोटली डिपेंड करेगा इस Buyback के एक्सेप्टेंस रेशियो पर। और अगर शेयर्स कम टेंडर किए गए तो एक्सेप्टेंस रेशियो बढ़ जाएंगे और आपके ज़्यादा शेयर्स की भी Buyback की जा सकती है। यहाँ मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट बात बता दूं कि Buyback के इंटाइटलमेंट के कंपटीशन में फ्रैक्शनल इंटाइटलमेंट्स को इग्नोर कर दिया जाएगा, उसे कंसीडर नहीं किया जाएगा। और अगर आपके पास इस कंपनी के 10 या 10 से कम इक्विटी शेयर हैं तो आपकी इंटाइटलमेंट हो जाएगी ज़ीरो, लेकिन आप अपने एडिशनल शेयर्स को टेंडर कर सकते हैं। कंपनी आपके कम से कम एक शेयर्स की Buyback की प्रेफरेंस देगी।
दोस्तों, Link Intime India Private Limited को इस Buyback के लिए रजिस्ट्रार और Ernst and Young Merchant Banking Services LLP को इस Buyback के मैनेजर की तरह अपॉइंट किया गया है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी पूरी बातें समझ में आ गई होंगी। तो आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर भी करें ताकि उन्हें भी इस बात का पता चल सके। बहुत बहुत धन्यवाद।